प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
सातवें स्वरूप की बात करते हैं पंडित जी।
अर्पिता, सातवां स्वरूप जो देवी का है वो बड़ा भयंकर है, दिखने में बड़ा भयावह स्वरूप माना जाता है। और देवी का ये स्वरूप जो है वो किसी भी तरह की नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट कर देता है। जैसे सामान्यतः लोग कहते हैं कि किसी ने मेरे ऊपर तंत्र कर दिया, मंत्र कर दिया, मुझे नजर लग गई, ऐसा बहुत सारे लोग आपको शिकायत करते सुनाई देंगे। तो अगर आप नव दुर्गा के सातवें स्वरूप की पूजा करते हैं तो रोग का, शोक का और बाधाओं का नाश होता है। इसके अलावा नकारात्मक ऊर्जा, नजर लग गई, तंत्र मंत्र हो गया, किसी ग्रह की भयंकर बाधा से परेशान हैं, उससे आपको छुटकारा प्राप्त होता है। इस दिन माता के कालरात्रि स्वरूप की पूजा की जाती है। माता कालरात्रि का रंग काला है, बाल बिखरे हुए, आंखों से चिंगारियां निकलती हुई, तीन नेत्र, एक हाथ में तलवार और एक हाथ में बिजली। बड़ा भयंकर स्वरूप है माता कालरात्रि का। लेकिन ऐसा माना जाता है कि ये केवल अपने भक्तों का शुभ करती हैं, इसीलिए उन्हें शुभंकरी भी कहा जाता है। तो अगर आपको जीवन में कभी भी ऐसा लगे कि आप तंत्र मंत्र की बाधा से जूझ रहे हैं या नकारात्मक ऊर्जा से परेशान हैं, कभी भी आपको ऐसा लगता हो तो आप नव दुर्गा में, नवरात्रि में माता कालरात्रि की पूजा जरूर करिएगा। और इनकी पूजा की जाएगी सुगंध से और धूप बत्ती से, यानी ढेर सारी धूप बत्ती खुशबू वाली जलाइए और सुगंध माता को अर्पित करिए। साथ ही साथ माता को गुड़ का भोग लगाइए, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। अगर हम ग्रहों की बात करें, आप माता कालरात्रि की पूजा करें तो शनि संबंधी बाधाएं आपकी दूर होंगी। शनि की साढ़े साती है, शनि की ढैया चल रही है, शनि की दशा चल रही है जो आपके लिए नकारात्मक है, तो ऐसी स्थिति में भी माता कालरात्रि की पूजा से ये तमाम बाधाएं निश्चित रूप से दूर हो जाती हैं। इस बार माता कालरात्रि के सातवें स्वरूप की जो उपासना है वो 28 मार्च को की जाएगी। तो अगर आपको कहीं भी ऐसा लगता है कि जीवन में बाधा समाप्त नहीं हो रही है या निगेटिव एनर्जी है, तो आप माता कालरात्रि की पूजा जरूर करिएगा।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
और अब चलिए आठवें दिन की बात कर लेते हैं, यानी आठवें दिन कौन सा स्वरूप माता का होता है जिसकी पूजा अर्चना होती है पंडित जी?
जी, आठवें दिन जिन देवी की पूजा होती है उनकी पूजा माता सीता ने भी की थी, ऐसा शास्त्र कहता है। और वो देवी हैं माता महागौरी। नव दुर्गा के आठवें स्वरूप से मनचाहे विवाह का वरदान मिलता है और सुखद वैवाहिक जीवन का वरदान मिलता है, यानी आपका वैवाहिक जीवन अच्छा होगा और आपका विवाह मनचाहा होगा अगर आप नवरात्रि के आठवें दिन पूजा करते हैं या करती हैं तो। और नवरात्रि के आठवें दिन नव दुर्गा के महागौरी स्वरूप की पूजा होती है। इनको गौरी इसलिए कहते हैं क्योंकि जब इन्होंने अपार तपस्या की तो शरीर काला पड़ गया। भगवान शिव जब प्रकट हुए तो उन्होंने अपने कमंडल से जल छिड़का और तब से ये एकदम गौर वर्ण की हो गई, इसीलिए इन्हें महागौरी कहा जाता है। और माता महागौरी की पूजा की थी माता सीता ने भी भगवान राम को पति रूप में प्राप्त करने के लिए। तो अगर कोई बालक है, बालिका है, मनचाहा विवाह करना चाहता है तो माता महागौरी की पूजा अवश्य करे। और अगर विवाह हो गया है, वैवाहिक जीवन में कोई दिक्कत है, तो उसके लिए भी माता महागौरी की पूजा करना आपके लिए बहुत अच्छा होगा। और माता महागौरी की पूजा की जाएगी सफेद फूलों से, श्वेत पुष्पों से माता महागौरी की पूजा होगी। और साथ ही साथ माता को नारियल का भोग भी लगाया जाएगा, यानी माता महागौरी को नारियल का भोग लगाएं और सफेद पुष्पों से उनकी पूजा करें, वो आपके लिए बहुत शुभ होगा। और माता का संबंध जिस ग्रह से है वो ग्रह विवाह का ग्रह भी है और वैवाहिक जीवन का ग्रह भी है। उस ग्रह का नाम है शुक्र। तो अगर आप माता महागौरी की पूजा करते हैं तो आपकी कुंडली का जो गड़बड़ शुक्र है वो बहुत हद तक बेहतर हो जाता है। इस बार माता के आठवें स्वरूप की जो पूजा होगी वो होगी 29 मार्च को, जब आप पूजा करके माता महागौरी की कृपा पा सकते हैं।
तो नौवां स्वरूप पंडित जी, उसकी बात करते हैं।
नवरात्रि का अंतिम दिन, नवा दिन, और ऐसा मानते हैं अर्पिता कि अगर आपने नवरात्रि के 8 दिनों में पूजा नहीं की है, किसी कारणवश कोई मजबूरी थी, और आप नवें दिन अगर साधना कर लेते हैं, नवें दिन अगर पूजा कर लेते हैं, तो भी आपको संपूर्ण नवरात्रि का फल प्राप्त होता है। इसीलिए इसको महानवमी कहते हैं। सामान्यतः नवमी नहीं कहते, महानवमी कहते हैं। नवरात्रि के नवें दिन मुक्ति मोक्ष मिल सकता है, हर तरह की सिद्धियां मिल सकती हैं और हर तरह की कामनाएं आपकी पूरी हो सकती हैं। नवरात्रि के नवें दिन माता के सिद्धिदात्री स्वरूप की पूजा की जाती है और ऐसा माना जाता है कि दुनिया भर में जितनी भी सिद्धियां हैं, जितनी भी शक्तियां हैं, वो माता सिद्धिदात्री के पास हैं और जो नव दुर्गा के बाकी आठों स्वरूप हैं वो सब इनके अंदर समाहित हैं। तो अगर आप नवरात्रि के नवें दिन केवल माता सिद्धिदात्री की पूजा करते हैं तो भी आपको नव दुर्गा का वरदान प्राप्त होता है, नवरात्रि आपकी सफल होती है। नवरात्रि के नवें दिन जब आप देवी की पूजा करेंगे तो अलग-अलग रंग के फूलों से करेंगे, अलग-अलग विभिन्न रंग के फूलों से करें और माता को काले तिल का भोग लगाएं। ये आपके लिए बहुत शुभ होगा। और मान लिया आपने किसी दिन भी पूजा नहीं की है तो कोई बात नहीं, नवरात्रि के नवें दिन थोड़ा समय निकाल करके सुबह शाम और रात के समय में पूजा कर लीजिएगा, आपको देवी का वरदान प्राप्त होगा। और इस बार माता के नवें स्वरूप की पूजा होगी 30 मार्च को। 30 मार्च को नवरात्रि का समापन होगा और 30 मार्च को ही नव दुर्गा के नवें स्वरूप की पूजा की जाएगी।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।